Jammu-Kashmir में धारा 370 खत्म होने के बाद पहली बार विधानसभा के चुनाव होने जा रहे हैं। इन चुनावों की इलेक्शन कमीशन ने अपनी तैयारियों को अंतिम रूप देना शुरू कर दिया है। तो वहीं घाटी में राजनीतिक दलों के बीच आरोप प्रत्यारोप का खेल भी शुरू हो गया है। सियासी बयानबाजियों से राज्य का तापमान चढ़ गया है। इस बीच pdp प्रमुख mehbooba mufti ने पीएम मोदी पर बड़ी बात कह दी है। तो क्या कहा है mehbooba mufti ने, देखते हैं ये रिपोर्ट।
jammu-Kashmir की पूर्व मुख्यमंत्री mehbooba mufti ने एक बार फिर से ऋषि सुनक का हवाला देते हुए भारत में सेकुलरिज्म खत्म होने की बात कही है। mehbooba mufti ने आज मीडिया से बात करते हुए कहा, भाजपा ने देश के संविधान को कुचल दिया है। नरेंद्र मोदी के प्रधानमंत्री बनने से पहले देश में सेकुलरिज्म था जो अब खत्म हो गया है। इससे पहले हमारे पास मुस्लिम राष्ट्रपति था, सिख पीएम था, लेकिन जब से नरेंद्र मोदी ने सत्ता संभाली है तभी से स्थिति बिगड़ गई है। अब देश में मुसलमानों और दलितों को टारगेट करके लिंच किया जा रहा है। mehbooba mufti यही नहीं रुकी, बल्कि उन्होंने bjp पर जबरदस्त हमला बोलते हुए कहा कि हम नहीं चाहते कि इस देश में गोडसे और गुजरात मॉडल लागू हो। आज jammu-Kashmir का भारत से जो रिश्ता बना दिया गया है वो अवैध है। हम वही भारत चाहते हैं जिसमें jammu-Kashmir को उन्नीस सौ सैंतालीस में शामिल किया गया था। हमें आज का गोडसे गुजरात मॉडल नहीं चाहिए। jammu-Kashmir के विलय दिवस पर आयोजित कार्यक्रम के बाद मीडिया से बात करते हुए महबूबा ने कहा, भारत में jammu-Kashmir के विलय का दस्तावेज ये बताता है कि किस आधार पर यह हुआ था। हमें इस दिन छुट्टी की जरूरत नहीं है। हम चाहते हैं कि बस उस समझौते का सही से पालन किया जाए। हम वह समझौता लागू होते देखना चाहते हैं जिसका वादा उन्नीस सौ सैंतालीस में विलय के दौरान किया गया था। महबूबा ने कहा कि हम भारत के लोगों को बताना चाहते हैं कि भारत के साथ हमारा विलय कुछ शर्तों के साथ हुआ था। उन शर्तों को 5 अगस्त 2019 को खत्म कर दिया गया था। article 370 के खात्मे से उस समझौते को तोड़ दिया गया। अगर उस विलय के समझौते को मंजूर किया जाए तो फिर article 370 हटाने का फैसला अवैध है। उस आधार पर तो jammu-Kashmir के साथ भारत का रिश्ता भी अवैध हो जाता है। महबूबा ने कहा कि हमने भारत के साथ जाना पसंद किया था, पाकिस्तान की बजाय हम भारत के साथ गए, लेकिन आज हमारे संसाधनों और पहचान को ही नष्ट किया जा रहा है। db live की रिपोर्ट।